आज जहां पूरे हिमाचल में कॉंग्रेस ने महंगाई के बिरोत में धरना परदर्शन कर उपायक्तियों के माधिम से ग्यापन भेजे तो बहीं अपने ग्रीजिला पहुंचे केंडरी बित राजय मंत्री अनराक ठाकोर ने महंगाई पर कॉंग्रेस को जम कर घेरा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस को अपना कारेकाल को नहीं भोलना चाहिए था जब महंगाई दर सबसे जादा हुआ करती थी प्रदेश में कॉंग्रेस के महंगाई को लेकर के जा रहे परदर्शनों पर केंडरी बित राजय मंत्री अनराक ठाकोर ने हमिरपुल में पलड़वा को अनास देने का काम किया है तो करोना महामारी के दुरान भी पूरी सहायता की है उन्होंने कहा कि करोना काल में नोकरी जाने पर EPFO का श्ट्रे दे रही है ताकि लोगों को रोजकार मिल सके उन्होंने कहा कि देश को आगे बढ़ाने के लिए पुंजी गत ब्यवय पर 2004 से 2014 तक उनके कारेकाल में महंगाई दर 12%, 13%, कभी 11% इस तरह से रहती थी आज अधिकतर वस्तों के दाम महंगाई दर से बहुत नीचे भी हैं और लगातार सरकार ने प्रयास किया कि देश को आगे बढ़ाने के लिए और क्रोणा की महामरी से बचाने के लिए 80 क्रोड लोगों को 8 महिने तक अनाज देने का काम किया तो मोधी सरकार ने किया क्रोडों लोगों को जिसमें 20 क्रोड जंधन खाता धारक महिलाएं उनके खाते में 31,000 क्रोड पया नका जमा मोधी सरकार ने करवाया तीन क्रोड वृद्ध विद्या दिव्यांग जिनको पेंचन के लावा तीन हजार क्रोड पे मोधी सरकार ने अलग से दिया E.P.F.O. में 24% पैसे इंप्लायर इंप्लाई का शेर मोधी सरकार ने डाला ताकि किसी की नौकरी ना जाए अब नौकरी किसी की गई और वापस मिल जाए तो उसके लिए भी अगले दो साल तक E.P.F.O. का शेर करमचारी भविशे ने दिका शेर मोधी सरकार दे रही है ताकि लोगों को और रोजगार मिले Production Link Incentive Scheme हो या बाकी सुविदाएं हो Manufacturing और बड़े तो उसके लिए वो कदम हमने उठाने जा रहे हैं एक और देश को आगे बढ़ाने के लिए Capital Expenditure पूंजी का तवे जो है वो साड़े 34% जादा पिछले साल से कर रहे हैं लगबग साड़े 5 लाग क्रोड पर खर्चोगा इससे देश में रोजगार की और संभावने बनेंगी जहां एक और अन, धन और बाकी रोजगार देने का काम मोदी सरकार पहले से आदा कर रही वहीं पर और इंडस्टलाइजेशन यहां पर हो और रोजगार उत्पन हो उस दिशा में भी कदम उठाए जा रहे है धरमशाला में परदेश कारिस्मिती की बैठक पर केंडरी वित राजयमंद्री अनुराक्ठा को ने कहा कि किसी भी परदेश की पार्टी के लिए रास्ट्री अध्यक्ष का आना गर्व का विश्य होता है उन्होंने कहा कि केंडर और परदेश का नेत्रित्व एक साथ इकटा हुआ था जिसके चलते बैठक को गंभीरता से लिया है जिसके आगामी दिनों में पईणाम सामने होंगे तेकि किसी भी पार्टी के लिए उसके राश्ट्री अध्यक्ष का आना परदेश का रिसमिती में वारफ का विशे है और नड़ाजी परदेश से है राश्ट्री अध्यक्ष हम सब कले मान सम्मान की बात है और जब परदेश का पूरा नित्रतफ केंदर और परदेश का सब इकटा हुआ तो भारती अंता पार्टी ने इस मीटिंग को बड़ी गंभीरता से भी लिया और आपदा के समय जिस तरह से जनता की सेवा भी भाजबा के कारे करताओने की केंदर और परदेश की सरकार ने शांदार कारे किया उसको लेकर भी जिस तरह से रेजुलिशन पास हुआ है और देश और दुनिया ने सराहा है जो कोविड के समय कदम मोधी सरकार ने उठाए या परदेश की सरकार ने उठाए उसको दुनिया भरने सराहा है